चैंपियंस ट्रॉफी 1225 आगला सबसे बड़ा इवेंट जिसका आप सभी को बेसबरी से इंतजार है कि ये इवेंट कब होगा और कहां खेला जाएगा क्या पकिस्तान में होगी चैंपियंस ट्रॉफी तो हम आपको बताते आज की इस खास वीडियो में और उससे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ला और इस वीडियो को लाइक कर दें चलिए शुरू करते और हम आपको बता दें जो ख़वर सामने आ रही है कि पकिस्तान में होगी चैंपियंस ट्रॉफी लेकिन आज इसी ने रख दी बड़ी सर्थ लेकिन फिलहाल चैंपियंस ट्रॉफी दो हर्वराखी को लेकर हाइब रैङ्रस कर चर्चा हो रही है लेकिन अभी सम्पल सा क्लाब प कि पकिस्तान में ही होगी चैंपियंस ट्रॉफी दोहर पाकalin को हना नहीं लेकिन अभी तक पकिस्तान का इस्टेडियम तयार नहीं है और पकिस्तान के लिए बहुत सारी परशानी शामने आ रही है कि पकिस्तान में एतने बारे इवेंट करवाने के लिए जो इस्टेडियम है कि वो तयार नहीं है गाफी देश्टेडियम तक भी तयार नहीं है सारे स्टेडियम तूटे हुए हैं और पकिस्तान की रिकेट बोर्ट किसी तरह से उनको तयार करने की कोशिश में लगे हुए हैं लेकिन बिल्कुल ही तयार नहीं है पकिस्तान का स्टेडियम जिसमें बड़ा इवेंट करवाया जा सके साथ ही ये भी ख़वर आ रही है कि पकिस्तान की तयारी से ICC बिल्कुल न खुस है और ICC ने पकिस्तान की रिकेट बोर्ड को लास्ट समय जनवरी तक का दिया है तब आप चेंपियंस ट्रोफी करवा सकते हैं नहीं तो किसी और देश को मोका दिया जा सकता है हाला कि अभी BCCI की तरफ से चेंपियंस ट्रोफी को लेकर कोई बरा बयान नहीं आया है और भारत सरकार का इंतजार है और BCCI की भी कुछ मजबूरी है अगर भारत सरकार ने BCCI को परमिशन देती है तो टीम इंडिया जाएंगी पकिस्तान खेलने अगर गौर्मेंट का अप अपर मुदार है और भारत सरकार कोई लेकर का अपूरी है और भारत सरकार का इंता है और है और रचल्ण आपएपिया जाएंगी अगर पकिस्ताना खेली है जब विएगाई अगरा